हेलो फ्रेंड्स, आज मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज़ होने वाले विभिन्न प्रकार के कंपोनेंटों की जानकारी आपको दूंगा, जैसे resistance, diode, capacitor, MOSFET, transistors. तो इस श्रेणी में सबसे पहले रेजिस्टेंस आती है, जिसका symbol ये है और ये फिक्स रेजिस्टेंस का symbol है और ये वेरिएबल रेजिस्टेंस का symbol है। और ये वन एट वाट से लेके quarter watt, half watt, one watt, two watt, three watts, ten watt, twenty watt, hundred watts, कई तरह की वाट्स में अवेलेबल होती हैं। ये सी एफ आर रेजिस्टेंस होती हैं और एम एफ आर भी होती हैं और वायर वाउंड भी होती हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ। ये वन एट वाट की रेजिस्टेंस है, ये आपकी क्वार्टर वाट की है, ये हाफ वाट की है और ये एक वाट की है। ये इसी प्रकार ये दो वाट की है, ये तीन वाट की है। और इसके अंदर दो वाट की वायर वाउंड रेजिस्टेंस भी आती हैं, एक वाट की भी आती हैं, पर डिपेंड करता है कि एप्लीकेशन क्या है, मतलब किस बोर्ड में लगाना है, क्या एप्लीकेशन है, किस चीज़ में इस्तेमाल होना है उसका। ये देखिए, ये वायर वाउंड रेजिस्टेंस है सारी, ये देख लीजिए, जैसे ये टेन ओम टेन वाट्स, ये टू ओम वन वाट, ये फाइव ओम फिफ्टी वाट्स। इस रेजिस्टेंस का काम सर्किट में करंट को ब्लॉक करने का होता है। और ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है, ये इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक फिक्स होती है और ये बीच वाला पॉइंट इसकी वैल्यू को एडजस्ट करता है। अगर इस साइड ले जाएंगे वैल्यू कम हो जाएगी और इस साइड ले जाएंगे ज़्यादा हो जाएगी, इन दोनों के पॉइंट के बीच में। ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है, ये कई साइजेस में अवेलेबल होती है। इसे आम तौर की भाषा में इसे VOLUME, VOLUME बोलते हैं या पॉट बोलते हैं। ये देखिए इसी साइज में अवेलेबल होते हैं। और कुछ विशेष प्रकार की रेजिस्टेंस भी होती हैं जिन्हें LDR कहते हैं, लाइट डिपेंड रेजिस्टेंस। ये रोशनी पड़ने पे इनकी रेजिस्टेंस कम या ज़्यादा होती है। ये प्रीसेट होता है, इसे ट्रिमर भी कहते हैं। ये पॉट होता है, देख लीजिए इसकी वैल्यू एक सौ दो। हेलो फ्रेंड्स, अब हम कैपेसिटर के बारे में बात करेंगे। तो ये कैपेसिटर के symbol ये होते हैं, फिक्स, पोलराइज्ड और वेरिएबल। वेरिएबल कैपेसिटर ज़्यादातर रेडियो में या कहीं ट्यूनिंग सर्किट्स होते हैं उसमें इस्तेमाल किया जाता है।
ये इस तरह होते हैं। इनको ट्यून करने के लिए देखिए आगे नोब होती है। ये इलेक्ट्रोलाइटिक होते हैं, ये सेरामिक डिस्क होते हैं, ये पॉलिस्टर होते हैं, ये भी सारे इलेक्ट्रोलाइटिक ही हैं। साइज छोटे बड़े वैल्यू कई तरह की होती हैं इसके अंदर। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ ये दिखते कैसे हैं। ये देखिए इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर है, 450 वोल्ट 220 एम एफ डी का। ये पोलराइज्ड होते हैं, यानी कि एक तरफ छोटी टांग होती है इसकी, माइनस होती है और दूसरी साइड प्लस होता है। ये देखिए, ये बड़ी, ये छोटी टांग, ये माइनस, ये प्लस। ये छोटे बड़े कई साइज़ में अवेलेबल होते हैं। चलिए अब बताता हूँ मैं आपको पॉलिस्टर कैपेसिटर। पॉलिस्टर कैपेसिटर होते हैं, देखिए इस प्रकार। इसकी कोई पोलरिटी नहीं होती है, इसमें कोई नेगेटिव पॉजिटिव कुछ नहीं होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये बॉक्स टाइप कैपेसिटर है, पॉइंट फोर सेवन माइक्रोफैराड, दो सौ पचहत्तर वोल्ट। ये इनपुट एसी एप्लीकेशन में इस्तेमाल किया जाता है इनका। ये सेरेमिक डिस्क कैपेसिटर है, ये भी नॉन पोलरिटी में अवेलेबल होते हैं। ये इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर जो होते हैं ये जनरली लोअर फ्रिक्वेंसी में इस्तेमाल किए जाते हैं, जहाँ पे 50 साइकिल जाते हैं एसी टू डीसी बनाने के लिए, यानी कि फिल्ट्रेशन के लिए, मेन फिल्ट्रेशन का काम होता है इनका। और ये जो सेरामिक डिस्क होते हैं या पॉलिस्टर कैपेसिटर्स होते हैं, जो पीएफ की वैल्यू में बोलते हैं, जितनी वैल्यू लो होती जाएगी फ्रिक्वेंसी उतनी ही हाई होती जाएगी, उतनी हाई फ्रिक्वेंसी एप्लीकेशन में ही ये सेरामिक डिस्क का कैपेसिटर का इस्तेमाल किया जाता है और माइक्रोफैराड कैपेसिटर का लोअर फ्रिक्वेंसी में इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इंडक्टर के बारे में बताता हूँ, जिसे जनरली लोग कॉयल और हिंदी में कुंडली कहते हैं। इसके सिंबल्स ये हैं, ये एयर कोर इंडक्टर है, ये आयरन कोर है, ये फेराइट कोर है और ये वेरिएबल कोर है। देखिए दिखती है ऐसे सिंबल्स और इमेजेस ही हैं इसकी। अब मैं आपको दिखा दूँ कि दिखती कैसे हैं। ये एयर कोर, एयर कोर का मतलब होता है कि इसके बीच में कुछ भी नहीं रहेगा, ये खाली होती है। ये आयरन कोर है जिसके बीच में जनरली कुछ लोहे की छोटी सी चीज़ लगा दी जाती है, लोहे की होती है। ये फेराइट कोर की, इसे ड्रम कॉइल बोलते हैं। देखिए इसके बीच में फेराइट है, फेराइट कोर लगी हुई है।
ये FERRITE कोर का ट्रांसफार्मर है जो एस एम पी सप्लाई में इस्तेमाल होता है। D C to D C application, A C to D C application, S M P S power supply, switch mode power supply में इस्तेमाल होता है। इसमें FERRITE कोर लगी होती है और इसकी वाइंडिंग प्राइमरी, सेकेंडरी और ऑक्सिलरी वाइंडिंग होती है। इसके बारे में अगली नेक्स्ट video में बात करेंगे। ये हाई फ्रिक्वेंसी, ये FERRITE कोर के ट्रांसफार्मर ये हाई फ्रिक्वेंसी में इस्तेमाल होते हैं और ये आयरन कोर के ट्रांसफार्मर है। देखिए इसमें पत्तियां लगी हुई हैं, लोहे की पत्तियां लगी हुई हैं। इसी एक साइड प्राइमरी और दूसरी साइड सेकेंडरी होती है। ये जनरली लोअर फ्रिक्वेंसी में इस्तेमाल किया जाता है इनका। देखिए, और एक ये रहा। इनके वोल्टेज और करंट के हिसाब से साइज इनका बड़ा और या छोटा होता है उस हिसाब से। और ये line filter है, इसमें FERRITE कोर लगी हुई है। FERRITE कोर के ट्रांसफार्मर का symbol ये होता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, ऑक्सिलरी, और दिखने में ऐसा होता है। आयरन कोर का symbol ये होता है। और वेरिएबल इंडक्टर, जिसमें अपने को, जैसे रेडियो के अंदर आईएफटी आती है, उनको लाइनर की सहायता से एडजस्ट किया जाता है, वो वेरिएबल इंडक्टर्स होती हैं। अब मैं आपको डायोड के बारे में बता देता हूँ। DIODES, इसका एक सिरा एनोड और दूसरा सिरा कैथोड होता है। ये देखिए दिखने में ऐसा होता है। कैथोड के साइड में वाइट रंग की धारी होती है। जनरल पर्पज़ में यूज़ आने वाला ये डायोड है। ये तीन एम्पियर हज़ार वोल्ट का होता है और ये एक एम्पियर हज़ार वोल्ट होता है, जिसे one N four thousand seven बोलते हैं। इनके पैकेजेस होते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये कैथोड, ये एनोड, चौवन सौ आठ है, ये चार हज़ार सात है। ये जीनर डायोड है, इसमें भी कैथोड और एनोड दोनों होते हैं। अब मैं आपको ब्रिज रेक्टिफायर के बारे में बताता हूँ। ये डायोड ही के से ही बने होते हैं, बस में चार डायोड लगे होते हैं अंदर। और ये जो छोटे वाले DIODES हैं, ये वाले, ये लोअर एम्पियर के लिए होते हैं और ये ब्रिज रेक्टिफायर हायर एम्पियर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ पे करंट ज़्यादा चाहिए होता है हम लोगों को। ये देखिए इनके symbols हैं, और ये ऐसे देखिए। के बी पी सी पैंतीस दस, चार एम्पियर हज़ार वोल्ट का है, ये तीन एम्पियर हज़ार वोल्ट का है। इसकी जो बीच की दोनों टांगी होती हैं वे एसी के लिए होती हैं, और इस साइड का और इस साइड इसमें लिखा भी होता है, ये प्लस और ये माइनस का होता है। ये भी कई साइजों में अवेलेबल होते हैं, करंट के हिसाब से जितना लोड होता है उसके हिसाब से होते हैं। दोस्तों अब मैं आपको रिले के बारे में बताता हूँ। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले कहते हैं इसे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले। देखिए इसके symbol होते हैं, ये सिंगल पोल, डबल पोल और ट्रिपल पोल में अवेलेबल होती हैं। इसके सिंबल्स होते हैं। ये देखिए इसमें एक पोल होता है, एक एनओ और एक एनसी होता है। देखिए चौबीस वोल्ट, चालीस एम्पियर इसके मैक्सिमम होते हैं और तीस एम्पियर मिनिमम। और कई साइजेस में, और ये देखिए चौबीस वोल्ट में और ये बारह वोल्ट में। देखिए बारह वोल्ट में है, इसमें भी एन ओ और एन सी है, ये कॉमन, ये पैंतालीस एम्पियर की है। और ये नीचे की जो दो लेग्स हैं, ये लीड हैं, ये बारह वोल्ट या चौबीस वोल्ट के लिए होती है। इसमें ये कॉइल्स होती है इसके अंदर, जब इसमें हम करंट देते हैं तब ये ऑन और ऑफ करती है। ये सात एम्पियर की है, इसमें ये दो कॉइल्स के लिए होती है। ये अलग अलग साइज़ में अवेलेबल होती है, कई प्रकार की रिले होती हैं। दोस्तों ये LED डिस्प्लेस हैं, इसमें एलईडीज़ आ गई आपकी, कई साइजेस में अवेलेबल है, three M M, five M M, ten M M, twelve M M, और इसके कई तरह के शेप होते हैं। देखिए जैसे आपको, और ये रेड और ग्रीन में अवेलेबल है, जैसे रेड और ये बाईपोलर एलईडी है, की तीन टांगे हैं, कॉमन, एक रेड और ग्रीन के लिए, और ये आर जी बी एलईडी है, एक कॉमन रहेगी इसकी और बाकी एक रेड, ग्रीन और ब्लू के लिए होती है। ये सेवन सेगमेंट डिस्प्ले हैं, मल्टीप्लेक्स्ड। मल्टीप्लेक्स का मतलब होता है कि इसमें कई सारे, मतलब ये सिंगल हो गया डिस्प्ले वाला सेवन सेगमेंट हो गया, इसमें मल्टीप्लेक्स का मतलब कई सारे, ये three three seven segment display है, ये सिंगल वाला है, ये कॉमन एनोड और कॉमन कैथोड्स होते हैं, ये बार ग्राफ है और ये डॉट मैट्रिक्स डिस्प्ले। इसके symbol इस प्रकार से हैं। LED का symbol ये है, एनोड कैथोड, इस पे प्लस और इस पे माइनस, और ये कई साइज़ में तीन एम एम फाइव मैंने बताया आपको, three five eight and ten twelve. Dot matrix display, इसका ये symbol इस प्रकार होगा। ये LED बार ग्राफ का है और ये सेवन सेगमेंट डिस्प्ले सिंगल का और ये मल्टीप्लेक्स का। मैं आपको TRIACs, डायक और ऑप्टोकपलर यानी ऑप्टो आइसोलेटर के बारे में बताता हूँ। इनके symbol कैसे होते हैं। TRIACs का symbol ये रहा, ऐसा होता है, एक तरफ M T one, main terminal one, main terminal two और एक गेट होता है। देख लीजिए ये इसके पैकेजेस हैं, बी टी एक सौ छत्तीस, बी टी ए बारह, ये डायक हो गया, डायक का symbol ये है, टर्मिनल वन, टर्मिनल टू। ये बाई डायरेक्शनल होता है, करंट इस साइड से इस साइड कहीं भी फ्लो हो सकता है। इसको मतलब नॉन पोलरिटी होते हैं, कैसे भी हम यूज़ कर सकते हैं इसको, उल्टा सीधा कोई दिक्कत नहीं होती इसमें। ये ऑप्टोकपलर होते हैं। ऑप्टोकपलर में एक तरफ LED होती है, जब इस LED के ऊपर वोल्टेज या करंट दिया जाता है जो एक मैक्सिमम होता है कि भाई कितना डाटा शीट के अकॉर्डिंग होता है, उसके बाद यहाँ से इसमें लाइट यहाँ जाती है और ये वाला डायक ऑन हो जाता है। ये डायक का symbol है, ये डायक यहाँ पे हो गया। ये M O C three two three zero two one है। ये ट्रैक ऑन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ज़्यादातर डिजिटल सर्किट्स में। और ये फोर एन थ्री फाइव हो गया, और ये जनरल पर्पज़ वाले हैं, पी सी आठ सौ सत्रह हो गया। जब इसमें यहाँ पे हम लोग इसको वोल्टेज या करंट देते हैं जो उसकी फिक्स, जो उसकी डाटा शीट के अकॉर्डिंग होती है, उसी हिसाब से इसका TRANSISTOR ऑन हो जाता है। फिर कलेक्टर जैसे हम सर्किट बनाएंगे उस हिसाब से कलेक्टर से एमीटर की तरफ आएगा या आप जो रेजिस्टेंस वगैरह लगाएंगे उस हिसाब से ऑन होगा। मतलब कहने का मतलब है ये ऑप्टो आइसोलेटर का मतलब होता है ये कॉन्टैक्ट होते हैं, इसमें कोई कॉन्टैक्ट नहीं होता, बस वोल्टेज देने से इधर और इस साइड मतलब जो वोल्टेज होती है वो अवेलेबल हो जाती है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे दिखते हैं। ये देखिए, ये बी टी ए बारह है, बी टी ए बारह यानी कि बारह एम्पियर छः सौ वोल्टेज। और बी, सी और ई, ए जो भी होते हैं इसके जो ये बताते हैं कि गेट कितने वोल्ट या कितने करंट पे ऑन होगा। ये टू ट्वेंटी पैकेज में ये बी टी एक सौ छत्तीस है, छः सौ डी, ये भी इसी प्रकार से होता है। ये भी चार छः सात कई एम्पियर्स में अवेलेबल होते हैं ये भी। ये एम ओ सी तीस इक्कीस है, ये आठ सौ सत्रह है, ये फोर एन थ्री फाइव है। दोस्तों चलिए बात करते हैं हम TRANSISTOR के बारे में। TRANSISTOR PNP और एनपीएन में अवेलेबल होते हैं। इनके सिंबल्स ये है, collector base emitter, collector base emitter, चाहे एनपीएन हो या पीएनपी। इनके कई सारे पैकेज अवेलेबल होते हैं, two twenty, T O three P, two one two six, two O three, two one eight, और सबसे ज़्यादा प्रचलित होता है टू नाइन्टी टू पैकेज और टू ट्वेंटी। ये इसके पिन आउट ऐसी होती है कि मतलब base collector emitter data sheet के अकॉर्डिंग होता है, क्योंकि मैन्युफैक्चरर्स इसको अब नाइन्टी टू पैकेज है, कई बार कईयों का बेस बीच में होता है, कई कईयों का इस राइट में होता है, कईयों का लेफ्ट में होता है। तो आप डाटा शीट चेक करेंगे तो मैं आपको वो आगे वाली वीडियो में बता दूंगा डाटा शीट कैसे चेक करते हैं। TRANSISTOR की हर डिटेल्स के बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको एक अलग से बना दूंगा वीडियो में आपको बता दिया जाएगा कि TRANSISTOR कैसे चेक करते हैं, कैसे ख़राब होता है, कैसे सही होता है, और जो भी इसकी ऑल अबाउट डिटेल्स है मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूँगा आपको। चलिए बात करते हैं इसके दिखते कैसे हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बी डी एक सौ उनतालीस और बी डी एक सौ चालीस है, एक एन पी एन और एक पी एन पी। इंडिया में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला TRANSISTOR ये होता है बी सी पाँच सैंतालीस पाँच सत्तावन।
और देखिए ये भी TRANSISTORS हैं, ये कई हायर फ्रिक्वेंसीज में इस्तेमाल किए जाते हैं, डिपेंड करता है एप्लीकेशन क्या है आपकी। और देखिए ये, ये उससे बड़ा TRANSISTORS है। ये एम्पलीफायर्स में हो गए, इन्वर्टर्स पुराने जब ज़माने के इन्वर्टर इस्तेमाल किए जाते हैं तो उसमें इस्तेमाल किया जाता था। एम्पलीफायर्स में तो आज भी इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी अच्छी कैपेसिटी होती है करंट की। चलिए दोस्तों अब मैं आपको MOSFET और IGBT के बारे में बताऊंगा। MOSFET एन चैनल और पी चैनल में अवेलेबल होते हैं। उनके symbol इस प्रकार होते हैं, देखिए गेट, ड्रेन और source. MOSFET metal oxide semiconductor field effect transistor और IGBT। MOSFET के देखिए टू ट्वेंटी पैकेज ज़्यादातर इसी में इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि छोटे रूप में आते हैं, क्योंकि इसके करंट कैपेसिटी ज़्यादा चाहिए होती है, तो एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग ये टू ट्वेंटी पैकेज या उसे जो अलग ये वाला पैकेज है जैसे T O three P N ये इस्तेमाल किया जाता है। ये देखिए गेट, ड्रेन और सोर्स, इसके भी गेट, ड्रेन और सोर्स होते हैं, ठीक है। अब आते हैं IGBT के ऊपर। IGBT का symbol ये है, देखिए, ये देखिए आधा इसमें symbol TRANSISTOR का है और आधा MOSFET का है, यानी कि इन दोनों का कॉम्बिनेशन से IGBT तैयार हुआ है। इंसुलेटेड गेट बाइपोलर TRANSISTOR, देखिए गेट लिया गया है MOSFET से, कलेक्टर और एमिटर से लिया गया है। और ये क्योंकि IGBT हायर कैपेसिटी के लिए इस्तेमाल होते हैं, मतलब जैसे पंद्रह सौ वोल्टेज हो गए, बीस एम्पेयर हो गए, पचास एम्पेयर, सौ एम्पेयर, दो सौ एम्पेयर, देखिए ऐसे करके गेट, कलेक्टर और एमिटर। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ अब ये कैसे दिखते हैं। ये देखिए ये I R F आठ सौ चालीस हो गया, ये टू ट्वेंटी पैकेज में है। ये देखिए ये सोलह एम्पियर, ये एन चैनल का है, सोलह एम्पियर पाँच सौ वोल्ट। और देखिए ये IGBT है, ये पच्चीस एम्पियर एन चैनल है, पच्चीस एम्पियर। और जनरली इंडिया में इसी MOSFET को इस्तेमाल किया, फेयर चाइल्ड कंपनी का है ये। एक सौ बीस का मतलब बारह सौ वोल्टेज। देखिए काफ़ी बड़ा पैकेज है। ये हायर कैपेसिटी में इस्तेमाल किए जाते हैं, इसलिए IGBT का इस्तेमाल किया जाता है। आपको IC के बारे में बताता हूँ। IC का मतलब इंटीग्रेटेड चिप होती है। इंटीग्रेटेड चिप का मतलब होता है इसमें कुछ भी होता है, ऑपरेशन एम्पलीफायर, लॉजिक IC और पाँच सौ पचपन IC हो गई है और वोल्टेज रेगुलेटर IC हो गई, कई प्रकार की ICs होती हैं इसको। ये कई टांगों में और कई साइजेस में अवेलेबल होती हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। चौदह पिन हो गया, आठ पिन हो गया, अट्ठाईस पिन हो गई, कई तरह की अवेलेबल्स होती हैं।
दोस्तों, इस video में मैंने जितने भी आपको component के बारे में बताया है, मैंने क्या सिंबल्स, ये किस प्रकार दिखते हैं, इनकी मैं एक अलग सेपरेट video बना दूंगा। जैसे रेजिस्टेंस की हो गई, अलग से video बना दूंगा, उसमें बताऊंगा कि रेजिस्टेंस कितने प्रकार की होती हैं, इसे चेक कैसे करते हैं मल्टीमीटर द्वारा, कैपेसिटर कितने प्रकार के होते हैं, मतलब कैसे चेक किया जाता है इनको, और ट्रांसफार्मर या इंडक्टर्स हो गए, S M P S transformer, relay हो गई है, seven segment displays हो गए हैं, DIODES हो गए हैं, ऑप्टोकपलर्स हो गए हैं, MOSFET, transistors, ये सब LEDs वगैरह सब, मतलब सबको आपको बता दूंगा मैं कि कैसे कैसे चेक किया जाता है। ये हर किसी की सेपरेट video बना दूंगा एक अलग से, जैसे रेजिस्टेंस की अलग पूरी बना दूंगा, बता दूंगा आपको कि भी कितने प्रकार रेजिस्टेंस कैसे कैसे चेक किया जाता है।